हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में लोग बात करने वाले ipl 2022 के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है Rajasthan Royals versus Lucknow Super Giants, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच शाम को साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है ब्रेबोर्न स्टेडियम मुंबई। दोनों टीमों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच ये होने वाला है, ठीक है। स्पेशली राजस्थान के लिए लखनऊ टॉप टू में फिनिश करना चाहिए, राजस्थान हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई होना चाहिए, तो मजा आएगा इस मैच में। आगे बढ़ने से पहले आपको करना कि आपको Telegram Channel से जुड़ना है, रेगुलर फाइनल अपडेट्स मिलते हैं, फाइनल पिच रिपोर्ट मिलता है। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में या फिर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो सकते हो। ब्रेबोर्न स्टेडियम की बात करें तो पिच रिपोर्ट यहाँ पे सॉलिड बैटिंग विकेट्स देखने को मिली है मैक्सिमम मैचेस में। यहाँ पे बहुत रन बनते हैं, बहुत रन। पिछले मैच में पंजाब ने दो सौ नौ बनाए थे, आरसीबी चेस नहीं कर पाई थी और बहुत ईजिली रन बनाए थे। पंजाब ने जिस तरीके से बैटिंग करी थी, वो जॉनी बेयरस्टो ने क्या बैटिंग करी थी, और ये रेगुलरली यहाँ पे होता है, यहाँ पे रन ही बनते हैं, ठीक है। अब देखने लायक बनेगा क्या पिच रहेगी, कैसी पिच रहेगी, बट हाँ यहाँ पे एक अच्छी बैटिंग विकेट मिली है अब तक और ऐसा ही कुछ होता हुआ दिख सकता है। बात करेंगे आरआर की, तो आरआर हार चुकी है पाँच मैचेस, ठीक है। आरआर ने हारे हैं पाँच मैचेस और जीतने की बात करें तो जीते हैं सात मैचेस। तो इनके I think बचे हुए हैं दो मैचेस, दो में से एक मैच जीत गए इनका काम हो जाएगा, बट दो में से अगर दो जीतेंगे ना तो फिर टॉप टू में फिनिश करने की उम्मीदें रहेगी। बट पहले ये इस मैच को जीतना चाहेंगे, क्वालिफाई होना चाहेंगे, फिर देखेंगे, because दो में से दो हार गए ना तो फिर मुश्किलें हो सकता है, और होता है दो में से दो हारना। मैंने आपको कल भी बोला था आरसीबी के लिए कि आरसीबी को दो में एक जीतना है, बट अगर दो से दो हार गई आरसीबी बाहर जा सकती है। कल आरसीबी हार गई, आरसीबी एक ही मैच बाकी है, आरसीबी को मैच जीतना पड़ेगा अगर क्वालिफाई होना है तो, ठीक है। तो ये आईपीएल का कुछ बोल नहीं सकते हो और इतने बड़े कॉम्पिटिशन में ऐसी चीज़ें होती है। कुछ इस तरीके से प्लेइंग इलेवन रही थी पिछले मैच में। राशि वेंडर दूसरे खेले थे शिमरन हेटमायर के जगह, because Shimron Hetmyer गए हैं West Indies, I think return आ जाएंगे, बट इस मैच में शायद से अवेलेबल नहीं हो पाएंगे, ओके। अब इनके लिए जॉस बटलर का फॉर्म तो आपको पता ही कंसिस्टेंट रहे, पिछले तीन मैच में बहुत रन नहीं बने बट कंसिस्टेंट रहे पूरे टूर्नामेंट में। जायसवाल ने इंप्रेस किया था सेकंड लास्ट मैच में, देवदत्त पडिक्कल ने अड़तालीस की बढ़िया पारी खेली थी पिछले मैच में, संजू सैमसन कुछ ज़्यादा नहीं कर पाए थे, बट अश्विन को प्रमोट किया था वन डाउन, और अश्विन ने खेले थे वन डाउन आके फिफ्टी रन की जबरदस्त पारी पिछले मैच में। राशि ने बारह बनाए थे not out, Riyan पराग ने सिर्फ नाइन रन बनाए थे। तो देख के चलोगे अश्विन ने एज ए बैटिंग अच्छा किया, एज ए बैटर अच्छा किया इस साल। बाकी बेंच पे Karun Nair, James Neesham, James Neesham हो सकता है राशि वेंडर दूसन की जगह भी इस मैच में खेलते हुए आपको दिख जाए। हेटमायर का फॉर्म तो आपको पता ही है, बट अवेलेबल नहीं है। फिफ्टी नाइन की पारी जो खेली थी इन्होंने LSG के सामने ही खेली थी, बट अभी अवेलेबल नहीं है। बॉलिंग में ट्रेंट बोल्ट जब से इंजरी के बाद रिटर्न आए हैं उतना अच्छा फॉर्म देखने को मिला नहीं है, बट आपको पता है कितने इंपॉर्टेंट पिक रहते हैं ये with new ball again Rahul के सामने इंपॉर्टेंट रहेंगे। प्रसिद्ध कृष्णा अच्छे रहे, कंसिस्टेंट रहे। कुलदीप सेन की बात करें तो बहुत विकेट्स नहीं मिली, बट बॉलिंग अच्छी करी है। अश्विन ने इंप्रेस किया इस साल विद बॉल और बहुत विकेट्स नहीं मिली, बट लेफ्ट हैंड बैटर्स को परेशान किया, बॉलिंग अच्छी करी, पकड़ के बॉलिंग करी और बैटिंग अच्छी करी है। चल की बात ही नहीं भाई साहब, अभी तो रैंक वन पे चल रहे पर्पल कैप जरूर इनके पास नहीं, अभी वनिंदु हसरंगा के पास गई है, बट सेम विकेट्स है और आगे चले जाएंगे चहल इस मैच में विकेट्स निकाल के। बाकी रियान पराग वगैरह पार्ट टाइम बॉलर है, मिचेल ओबेट मोकॉय, नवदीप सैनी नहीं खेलेंगे, हो सकता है आपको जेम्स निशम इस मैच में खेलते हुए दिख जाए, ठीक है। एलएसजी की बात करें तो अच्छे पोजीशन में ये लोग चार मैचेस हारे हैं और अगर जीतने की बात करें तो इन्होंने जीते आठ मैचेस, ठीक है। तो ये ऑलमोस्ट क्वालिफाई हो चुके हैं, बचे हुए दो एक मैचेस में एक मैच भी जीत जाएंगे तो टॉप टू में फिनिश होने के पूरे इनके हाई चांसेस है। इस मैच में अगर जीत गए ना, राजस्थान को अगर हरा दिया तो ये मोस्टली टॉप टू में ही फिनिश करेंगे। कुछ इस तरह से इनके प्लेइंग इलेवन रही थी। पिछले मैच में रवि बिश्नोई की जगह पे खेले थे करण शर्मा, करण शर्मा को मौका मिला था पिछले मैच में, तो थोड़ा सा देख के चलना। करण शर्मा क्या है, राइट हैंड बैटर है, थोड़ी बहुत ऑफ ब्रेक स्पिन बॉलिंग कर लेते हैं। अब के एल राहुल की बात करें तो पिछले दो मैचेस में रन नहीं बने बिकॉज ये सेकंड लास्ट मैच में जीरो पे रन आउट हुए थे, पिछले मैच में आठ रन बना के आउट हुए थे और आई थिंक ये जीरो पे आउट हुए थे ये राजस्थान रॉयल्स के सामने पहले बॉल पे बोल्ट ने बोल्ड किया था, तो देख के चलना। डिकॉक का फॉर्म भी थोड़ा सा फिफ्टी फिफ्टी रहा है बट रन बने हैं पिछले कुछ इनिंग्स में। हुडा का फॉर्म अच्छा देखने को मिला है, वन डाउन आके रन बनाए हैं इन्होंने। करण शर्मा टू डाउन आए थे, सिर्फ चार रन बना पाए थे। कुणाल पांडे की बात करें तो इन्होंने बैटिंग के साथ थोड़े बहुत रन बनाए हैं। आयुष बदोनी पिछले कुछ मैचेस में फ्लॉप रहे हैं। मार्कस स्टोइनिस के भी बहुत रन नहीं बने बट नीचे आके फिनिश कर सकते हैं। होल्डर बैटिंग करना जानते हैं, दुष्मंता चमीरा बैटिंग कर लेते हैं। अब इनके लिए बॉलिंग में मोहसिन खान ने बहुत इंप्रेस किया, बहुत ज़्यादा इंप्रेस किया और हो सकता है आपको इंडियन टीम में भी दिख जाए साउथ अफ्रीका के सामने as a left arm pacer, because left arm pacer की जरूरत है इंडियन टीम को विथ न्यू बॉल स्पेशली, जो न्यू बॉल के साथ विकेट निकाले, बिकॉज इस पॉइंट पे ना रिक्वायरमेंट क्या पता है इंडियन टीम की, जो ऐसा बॉलर जो पावर प्ले में विकेट निकाल के देगा, ये इंडियन टीम की राइट now requirement है। बिकॉज इंडियन इंडियन टीम के पास डेथ ओवर स्पेशलिस्ट ऑलरेडी है in the form of Jasprit Bumrah and Harshal Patel, ये दोनों तो डेफिनेटली खेलेंगे, बट इनके साथ कौन खेलेगा, ऐसा बॉलर खेलेगा जो न्यू बॉल के साथ विकेट निकालता हो। और एक तो भुवी है बट भुवी ने पिछले कुछ समय में न्यू बॉल के साथ विकेट नहीं निकाली। फिर दीपक चहर है जो इंजरी के साथ बहुत इशू उनका सा रहता है। शमी फिर इनके पास ऑप्शन है, वो एक मुझे लगता है कि एक फर्स्ट चॉइस रहेंगे बॉलर, और अगर नहीं हो तो फिर मोहसिन खान एक अच्छे पिक निकल के आ सकते हैं। Even Prasidh Krishna is also there, but देख के चलना। दुष्मंता चमीरा है, बॉलिंग अच्छी करी है, और जेसन होल्डर ने बॉलिंग अच्छी करी, आवेश खान ने ज़बरदस्त बॉलिंग करी है, ये भी एक अच्छे कंटेंडर है इंडियन टीम के लिए। बिश्नोई का उतना अच्छा सीजन ये रहा नहीं, तो ये थोड़ा देख के चलना। कुणाल पांड्या ने भी डिसेंट बॉलिंग करी, विकेट्स भी निकाली है, पकड़ के भी रखा है। मार्कस स्टोइनिस साहब ने बहुत बॉलिंग नहीं करी, हुडा ने ज़्यादा बॉलिंग नहीं करी, बदोनी टाट टाइम बॉलर है। कृष्णप्पा गौतम ने ये जो दो विकेट्स निकाली थी, ये निकाली थी राजस्थान रॉयल्स के सामने ही, ओके। अब हेड टू हेड स्टैट्स की बात करें तो एलएसजी की ओर से केएल राहुल का 53 का एवरेज राजस्थान के सामने, जरूर पिछले मैच में जीरो पे आउट हुए थे बट ओवरऑल जबरदस्त एवरेज है। डिकॉक का सॉलिड एवरेज है, मनीष पांडे का स्ट्रगल है बट आई डोंट थिंक ये खेलने वाले थे, इनके बारे में कुछ ज़्यादा बात करने के कोई मतलब बनता नहीं है। स्टोइनिस का 32 एवरेज है, कुणाल पांडे का 17 है, स्ट्रगल है। दीपक हुड्डा का 22 है, फिर होल्डर को सात है, आवेश को पाँच विकेट से, कुणाल को चार विकेट से, मार्कस स्टोइनिस ने नाइन ओवर में तीन विकेट्स निकाली और रवि बिश्नोई को तीन मैच में कोई विकेट नहीं है।
जो लास्ट मैच होता दोनों टीम्स के बीच में आरआर ने बनाए थे 165 रन और एलएसजी 162 ही बना पाई थी रन, दो चार रन से हार गई थी। बटलर ने 13, पार्टिकल ने 29, सैमसन 13, राशि 4, तो टॉप फोर सारे फ्लॉप थे। बट उसके बाद बैटिंग देखने को मिली थी शिमरन हेटमायर की, 59 नोट आउट बनाए थे, अश्विन ने 28 नोट आउट बनाए थे, फिर ये रिटायर्ड आउट हो गए थे जानबूझ के, और पराग आए थे, पराग ने चार बॉल में आठ बनाए थे। चहल को उस मैच में चार विकेट्स थी, बोल्ट को दो विकेट्स थी, प्रसिद्ध कृष्णा प्लस कुलदीप सेन दोनों को एक एक विकेट था और विष्णु को सॉरी अश्विन को कोई विकेट नहीं था। फिर अगर देखोगे एलएसजी की ओर से राहुल फ्लॉप थे, डिकॉक ने थर्टी नाइन बनाए थे, हुडा ने ट्वेंटी फाइव बनाए थे, फिर बदोनी फ्लॉप थे, कुणाल ने ट्वेंटी टू बनाए थे, मार्कस स्टोइनिस ने थर्टी एट के बढ़िया पारी खेली थी बट जीता नहीं पाए थे। वन डाउन आए थे इनके लिए खेलने के लिए कृष्णप्पा गौतम जो जीरो पे आउट हुए थे, बोल्ट ने आउट आउट किया था। फिर होल्डर आए थे टू डाउन जिन्होंने आठ ही रन बना पाए थे, बट दोनों ने उस मैच में दो दो विकेट्स निकाली थी। आवेश को एक विकेट था, चमीरा और बिश्नोई दोनों विकेटलेस रहे थे। अब बात करेंगे प्लेयर बैटर्स की। लखनऊ के बैटर्स, राजस्थान के बॉलर्स। केएल राहुल को बोल्ट ने किया है दो बार आउट, पिछले मैच में आउट किया था, बट ओवरऑल देखोगे तो केएल राहुल ने डोमिनेट किया हुआ है। प्रसिद्ध कृष्णा एक बार आउट कर चुके हैं, चहल एक बार आउट कर चुके हैं, बट 87 रन देके अश्विन ने कभी आउट नहीं किया। क्विंटन डिकॉक चहल ने आउट किया है छः बार, समझ रहे हो, क्विंटन डिकॉक एक लेफ्ट हैंड बैटर है मेरे भाई, चहल है right arm leg break spinner, but फिर भी चहल ने क्विंटन डिकॉक को बहुत परेशान किया है। पिछले मैच में भी आउट किया था, पिछले तीन इनिंग्स में आउट किया हुआ है, तो ये फिर से इंटरेस्टिंग बैटल रहेगा। अश्विन भी चार बार आउट कर चुके हैं, प्रसिद्ध कृष्णा भी दो बार आउट कर चुके हैं, बोल्ट भी एक बार आउट कर चुके हैं। दीपक हुडा, अश्विन ने किया एक बार आउट, प्रसिद्ध कृष्णा ने किया एक बार आउट, चहल ने किया एक बार आउट, कुलदीप सेन ने किया था पिछले मैच में आउट और बोल्ट ने कभी आउट नहीं किया। कुणाल पांड्या को चहल दो बार आउट कर चुके हैं, पिछले मैच में भी आउट किया था, बोल्ट एक बार आउट कर चुके हैं, ठीक है। वही बात करें मार्कस स्टोइनिस की, तो मार्कस स्टोइनिस को बोल्ट प्लस चहल दोनों ने एक एक बार आउट किया हुआ है। आरआर के बैटर्स लखनऊ के बॉलर जॉस बटलर, आवेश खान ने पिछले मैच में बटलर को पहले ही बॉल पे आउट किया था, बट बारह बॉल में थर्टी फाइव रन अब तक दे चुके हैं। चमीरा के सामने बहुत रन बनाए बटलर ने, बाकी होल्डर और कुणाल पांड्या के सामने भी रन पड़े हैं। माफ करना, यशस्वी जायसवाल, ये सैंपल साइज बहुत छोटा है, दो बॉल तीन बॉल छः बॉल, ये थोड़ा देख के चलना। देवदत्त पाडिकल होल्डर एक बार आउट कर चुके हैं, बाकी किसी बॉलर ने आउट नहीं किया। संजू सैमसन होल्डर ने आउट किया है तीन बार, पिछले मैच में भी आउट किया था, ये इंटरेस्टिंग रहेगा। आवेश खान भी एक बार आउट कर चुके हैं। वही बात करें रियान पराग की, तो होल्डर ने दो बार आउट किया, पिछले मैच में भी आउट किया था, बाकी आवेश खान भी एक बार आउट कर चुके हैं। दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग टीम, बट भाई साहब विकेट कीपर सेक्शन देखो, <laughs> ठीक है, Sanju Samson, Quinton de Kock, Lokesh Rahul, Jos Buttler, चार टॉप क्लास प्लेयर्स चारों के चारों यहाँ पे है। चारों को ले भी सकते हो, चारों में से तीन भी ले सकते हो, ये आपका कॉल रहेगा। बटलर राहुल सबसे पहले मैं तो पिक करके ही चलूँगा, बट अभी डिकॉक है, संजू सैमसन है, दोनों को एक साथ भी ले सकते हो, बट क्रेडिट्स के इश्यूज आएंगे। दोनों में से कोई एक ड्रॉप कर दोगे तो आपका क्रेडिट का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, बट ड्रॉप किसे करोगे? सैमसन के भी थोड़े से है हट के प्लेयर मैचअप्स, और क्विंटन डिकॉक का भी थोड़ा सा चहल वगैरह अश्विन वगैरह के सामने स्ट्रगल है, तो ये थोड़ा सा देख के चलना, ठीक है।
अब चलते पहले बैटिंग सेक्शन में, तो हुडा को लेते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे पार्टिकल ले सकते हो, कोई इशू नहीं है, बिकॉज अच्छी बैटिंग करी थी पिछले मैच, पास बैटिंग ऑर्डर इनकी ऊपर नीचे हो सकती है, बट इनको जरूर प्रेफर कर सकते हो। जायसवाल ने अच्छा किया तो इनको मैं एज ओपनर तो प्रेफर करके ही चल रहा हूँ, बट हो सकता है इस मैच में जल्दी आउट कर दे आवेश खान या फिर चमीरा या फिर मोहसिन खान या फिर होल्डर, चारों के चारों क्वालिटी पेसर है, तो इनको परेशान कर सकते हैं विथ न्यू बॉल। स्टॉइनिस का थोड़ा सा सीन है बैटिंग ऑर्डर का, नंबर पाँच नंबर छः पे ऊपर नीचे होते रहे हैं। करण शर्मा जैसे ही आए हैं, इनकी बैटिंग ऑर्डर और नीचे चली गई है। शिमरन हेटमायर अवेलेबल नहीं है, बाकी बदोनी वगैरह खेलेंगे, खेलते भी तो बहुत नीचे आएंगे। राशि वेंडर का बैटिंग ऑर्डर श्योर नहीं है, और करण शर्मा नंबर चार पर जरूर आए थे पिछले मैच में, बट इनको आप लोग ग्रैंड लीग में ही मेनली ट्राई करोगे, ठीक है। तो एक बैटर तो मैंने ले लिया, बट सिंपल सिंपल सही सही सीधा सीधा अगर देखो कोई लेना है तो ये दोनों ले लो, बात खत्म हो जाएगी। सिंपल है, दोनों का सेम ग्रेड है। अगर इनके अलावा कोई लेना भी चाहोगे तो मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा मार्कस स्टोइनिस रिकमेंड करूंगा, आप पार्टिकल को जगह पे मार्कस स्टोइनिस ले पाओगे, बस यही मैं आपको रिकमेंड करूंगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, ठीक है। चलेंगे ऑलराउंडर सेक्शन में, जहाँ पे मेरे के पास यहाँ पे अश्विन है, होल्डर है, कृणाल पांड्या, ये तीन प्लेस में ही हम लोग सोचेंगे, बाकी और कोई सोचने नहीं वाले। होल्डर को मैं सबसे पहले पिक कर लूँगा बिकॉज ये विकेट्स निकालते हैं और डेथ में बॉलिंग करते हैं। अश्विन का क्या सीन है, अश्विन क्विंटन डिकॉक को परेशान जरूर करेंगे, बट बात, बात के सारे के सारे राइट हैंड बैटर्स है तो वो हैंडल कर लेंगे अश्विन को। बट अश्विन की बात आती है बैटिंग में, मोस्टली ना पब्लिक इनको प्रमोट कर दिया जाता है। पिछले मैच में भी प्रमोट किया था जहाँ पे पचास रन बना गए थे, बैटिंग सॉलिड करी थी। फिर से ऐसा कुछ हो जाता है तो यार फिर कुछ नहीं कर पाएंगे, इस बात का हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। बॉलिंग के साथ अगर बात करें तो मुझे बहुत उम्मीद नहीं है बॉलिंग के साथ, बट बैटिंग के साथ कुछ भी हो सकता है। कुणाल पांड्या को भी नंबर चार नंबर पाँच पे टीम भेज रही है, बट और बॉलिंग अच्छी कर रहे हैं तो आप इनको जरूर ट्राई कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। चलते बॉलिंग सेक्शन में, चहल को मैं ले रहा हूँ, मैं आवेश खान को ले रहा हूँ, मैं यहाँ पे मोहसिन खान को ले रहा हूँ। ये तीन बॉलर्स तो मैंने डेफिनेटली पिक कर लिए। अब हमारे बचते पास बचते हैं दो प्लेयर्स और हमारे पास बचते एटीन क्रेडिट्स, ठीक है। दो प्लेयर्स हमें लेने, एटीन क्रेडिट्स बचते हैं। अगर आप लोग विकेट कीपर सेक्शन में जाओगे, डिकॉक प्लस संजू सैमसन दोनों को नहीं ले पाओगे बिकॉज आधा क्रेडिट का आपको इशू आएगा। तो उसके लिए आप क्या कर पाओगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप यहाँ पे पार्टिकल को ड्रॉप कर लो, मान लो राशि वेंडर दुसन को ले लो, आपको क्रेडिट का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, आधा क्रेडिट आपके पास आ जाएगा। फिर आप विकेट कीपर सेक्शन में संजू सैमसन को लेके इस तरीके से चारों मेन बैटर्स के साथ आप अपनी टीम बना सकते हो, बट आपको जायसवाल को ड्रॉप करना पड़ेगा उस उस सिचुएशन में, ठीक है। या तो फिर अगर आप नहीं करना चाहते हो, इनमें से दोनों में से कोई एक रिस्क लेके छोड़ना ही चाहते हो, फिर कोई सीन नहीं, फिर आपको क्रेडिट का कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला। जैसे अगर देखोगे तो यहाँ पे हम लोग रास्ते को ड्रॉप करके पार्टिकल को ही ले लेते, ठीक है। अब यहाँ पे आपके पास बोल्ट है, प्रसिद्ध कृष्णाई और दुष्मंता चमीरा, ये आपके गेम चेंजिंग ऑप्शन है जो आपका पूरा गेम इधर से उधर कर सकते हैं। I know Brabourne में बैटिंग विकेट देखने को मिली जहाँ पे बहुत रन बने हैं, रेगुलरली रन बने हैं और दोनों टीम्स की बैटिंग बहुत सॉलिड है जो रन बना सकती है, बट दोनों टीम्स की बॉलिंग भी अच्छी है जो विकेट्स निकाल भी सकती है। तो प्रसिद्ध कृष्णा, दुष्मंता चमीरा, ट्रेंट बोल्ट, ये आपके लिए डिफरेंशियल पिक है, गेम चेंजिंग पिक है। स्पेशली प्रसिद्ध कृष्णा, दुष्मंता चमीरा, बिकॉज ये दोनों डेथ में बॉलिंग करते हैं अपने अपने टीम के लिए, ठीक है। तो इनको अंडर एस्टिमेट मत करना, आप इनको टीम में प्रेफर जरूर कर सकते हो। और कोई है कुलदीप सेन ट्राई करना, विष्णु आ जाते तो ट्राई कर सकते हो, और कोई मुझे यहाँ पे खेलता हो नहीं दिख रहा। तो एक टीम तो मैंने बना के दे दी, दोनों विकेट कीपर्स के साथ ले लो और रासी वैन डर को क्रेडिट्स मैनेज करके ले लो तो आपकी टीम बन जाएगी। अगर ऐसा नहीं करना चाहते हो, कोई एक ही विकेट कीपर लेना चाहते हो तो मान लो डिकॉक को हम लोगों ने ले लिया यहाँ पे, फिर 8.5 क्रेडिट्स बचेंगे तो यहाँ हम लोग प्रसिद्ध कृष्णा को ले पाएंगे और इस तरीके से कुछ टीम बना पाएंगे। तो पहले वाली टीम भी अच्छी है, ये टीम भी ठीक है। अगर संजू सैमसन फ्लॉप हो गए तो ये टीम अच्छा कर जाएगी, अगर संजू सैमसन फ्लॉप नहीं हुए, रन उन्होंने बना दिए तो फिर भाई साहब दिक्कतें होगी इस टीम में, ठीक है। बिकॉज हाँ, और अगर आप डिकॉक को ड्रॉप करके संजू सैमसन को ले रहे हो और क्विंटन डिकॉक फ्लॉप हो गए तो बहुत सही बात है। तो डिकॉक और संजू सैमसन दोनों में से जो भी आप लेना चाहो आप ले सकते हो, ये आपका कॉल रहेगा। राइट नाउ ये टीम बनाते हैं, बट मैं हो सकता है फाइनल टीम में संजू सैमसन को ले लूँ और रासी वैन डर डसेन को लेके पार्टिकल को मैं ड्रॉप करके क्रेडिट्स मैनेज अपने कर लूँ, ये मैं कर सकता हूँ मेरे फाइनल टीम में। अगेन पिच रिपोर्ट बहुत मैटर करेगा, पिच रिपोर्ट देखेंगे उसके अकॉर्डिंग हम लोग हमारा डिसीजन लेंगे, बट अभी के लिए ये टीम बनाते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टनसी के डिफॉल्ट ऑप्शंस क्या है, बटलर, राहुल, मैक्सिमम पब्लिक इनको ही करके आएगी। इनके अलावा अगर कुछ सोच रहे हो तो युजवेंद्र चहल आपके पास अच्छा ऑप्शन है। बाकी पेस में आपके पास आवा मोहसिन खान, आवेश खान ने बॉलिंग अच्छी करी। होल्डर आपके पास अच्छा ऑप्शन है, अगर पहले बॉलिंग है एलएसजी की तो आप होल्डर को भी कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। बट राइट नाउ मैं सेफ ही जाऊंगा, मैं यहाँ पे बटलर को कैप्टनसी और राहुल को वाइस कैप्टनसी दे के चलूँगा। बट मैं रिवर्स कर सकता हूँ, मैं राहुल को कैप्टनसी, बटलर को वाइस कैप्टनसी दे सकता हूँ, बिकॉज ये जो एलएसजी की पेस बॉलिंग यूनिट है ना, बहुत ही ज़्यादा सॉलिड यूनिट है जो बटलर को परेशान कर सकती है विथ न्यू बॉल। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन रिवर्स कर सकते हैं, ठीक है। देखेंगे पिच के टाइम पे पिच क्या मिलती है, पिच रिपोर्ट क्या मिलता है, टॉस किस तरीके से होता है, उस हिसाब से हम लोग कुछ फाइनल डिसीजंस लेंगे Telegram Channel पे। तो Telegram Channel से जरूर जुड़ना। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो को लाइक कर देना, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.